हेलो फ्रेंड्स अगर आभी भी आपमें मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली सब्सक्राइब कीजिए नीचे जो लाइक बटन है अकर आपको यह वीडियो आपको लगा तो लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए आज हम लोग सीखेंगे पेवल और स्टोन या र बॉक आपको रस्त के साइड में हो बीच साइड में हो कही पे भी आपको इसली एवेलेबल है तो इसके लिए आपको क्या करना है इस तरीके का जो स्टोन होता है यह अलग अलग शेप का स्टोन है यह ले ले लेना है और इसको आपको पेंट कर लेना है तो चलिए देखते पहला एक कोट मैं इसमें दे दोंगी फिर ड्राइ होने के बाद इसमें और एक कोट दोंगी अच्छी तरीके से इसको आपको पीन्ट कर लेना है अच्छी तरीके से इसको आपको पीन्ट कर लेना है आपका हो जाए इसको ज्यादा टाइम में ही लगता है 15 मिंट्स एनफ है ड्राइं होने के लिए रख देना है इसके बाद सेगें कोट देके मैं इसका डीजेइन करूंगी अभी इसके उपर वाइट कलर से मुझे आई कर लेना है पीन्सिल से यह आपका पीन्ट ड्राइव होने के बाद थ्रस ड्रॉ कर लीजिए तो इजी होगा मैंने इसमें ड्रॉ कर ली हूँ ऐसा वाइट से आपका करने के बाद एक लियर दिन आपको ब्लैक कलर लेके ऐसरी प्लैक कही होगा ऐसा बीकित यह साइट से आपको एक अशा दॉक्बाद कने लेके लेके बाद होगा ब्लैक कलर से इस तरीके से आप देख सकते हो गया इस तरीके से दो लाइन आपको ब्लैक कलर से कर लेना है और इसके उपर एक कोट आपको एक्स्ट्रा कर लेना तकि ब्राइट दिखे इस तरीके से आपका बी का बोडी का बन गया देन आपको क्या करना है अब ही फिर से ब्लैक पेंट आपका लेके यह पतला वाला मैंने इसका बॉर्डर कर ली थी यह इस तरीके से आपको लेना है और इस तरीके से आपको कर लेना है फिर दूसरा साइट के लिए भी इस तरीके से लाके इस तरीके से आपका बन जाएगा अभी फेस के लिए अभी आखों में आपको क्या करना है यह साइट का थोड़ा सा एड़्जस्ट कर लेती हूं इसके बाद बीच में आपको क्या करना है एक इस तरीके का अपने डॉर्ट दे दिया अभी इयर के लिए पहले में क्या करूंगी ब्लैक कलर का बॉर्डर कर लूँगी उसके बाद उसमें वाइट कलर का फिल करूंगी इस तरीके से आपने देखा यह जो मैंने ब्लैक कलर का बॉर्डर कर लिया फिर ऑपोजिट साइड में भी इस तरीके से आपको आपको स्टोन जैसे बीच साइड में हो या कहीं पर भी आपको रस्ते के साइड में भी हो आराम से मिल जाता है तो स्टोन से आप ऐसे अलग-अलग टाइप का इसली डिजाइन बना सकते है और दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है यह कंप्लीट हो जाने के बाद इतना सुन्दर लगेगा यह लो कोस्ट भी है इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने दो एयर कर लिया अभी यह दो एयर को मुझे वाइट कलर से फिल्ट अभी वाइट कलर आपको लेके यह यह के बीच में आपको डालना है इस तरीके से अगर साइट से कभी भी लगे आपका ब्लैक बोर्टर थोड़ा सा खराब मतब हो रहा है तो लास में आप इसका ठीक कर सकते हैं और पहले से ब्लैक बोर्टर कर लेने से अच्छा क्या है आपको किस डिजैंड कि यह कौन सा साइज है पता चल जाता है और दिखने में भी अच्छा लगता है अभी इसके लिए और एक में मैं इस तरीके से रेट कलर फुल रेट कलर नहीं करना है आपको ऐसा हाट शेप में आपको रेट कलर करना है अभी बाकी का जो आपका ये पोर्शन है इसमें मैं प्लैक कलर कर दूगे ये थुरा नैस्टी काम है आपका हाथ में पेंट लगता है आप चाहे तो गलव्स भी पैन सकते हैं इस तरह की से बाकी का पोर्शन मैंने ब्लैक कर दिया और आपको पेंट आप डबल कोट करेंगे तो दिखने में भी ज्यादा ब्राइट और अच्छा दिखता है और बैक साइड करने की ज़रुवत नहीं है क्योंकि कौन बैक साइड देखता है आप तो डेकॉर इस तरह के से करेंगे सु बैक साइड नहीं पस साइड थोड़ा सा आप कर दिजे इस तरह के से साइड को मैं थोड़ा सा कर दूंगे अभी इसको ड्राइ होने के लिए 10 मिर्स के लिए में रख दूंगे अभी क्या करना है आपको वाइट कलर लेके इसका दो इस तरह के का आग बना देंगे इसके बाद आप ब्लैक कलर लीजिए और इसमें आपको डॉट डॉट देना है और एक यह जो बीच का आपका यह है ना इससे एक आपको पतला सा लाइन खीच देना है ब्लैक कलर से और यह लाइन इस तरह के से अब को डॉट करके यह लाइन को प्रमिनेंट करने के लिए और एक बर एक पतला साथाओ लेजिए यह भी आपका रेडी हो गया इस तरीके से मेरा यह स्टोन आर्ट रेडी हो गया है यह आप देख सकते हैं एक कैट है यह एक बी है यह एक लेडी बग है और यह एक आउल है और इसके लिए आपको ज्यादा कुछ सामन की भी ज़रुत नहीं यह नॉर्मली एक अकुरिलिक पेंट तो आपके घर पे रहता ही है अगर आपको यह वीडियो अगर अच्छा लगा काइंटल लाइक कीजिए श्केर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बुलिए